जी हाँ साथियों, हमारे YouTube channel super exclamation tutorial पर आपका स्वागत है। आज हम यहाँ UPSC, NDA and CDS 2021 second exam और SSC GD and MTS 2020 exam के लिए general science का टेन क्वेश्चन डिस्कशन करेंगे, जो कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के रूप में होगा तथा प्रीवियस ईयर के एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन होगा तथा कुछ नया क्वेश्चन भी होगा जो कि एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है। तो आइए साथियों, बिना देर किए हुए स्टार्ट करते हैं। साथियों तो सर्वप्रथम क्वेश्चन नंबर एक देखिए। Name the most common type of cancer that kills men in the world. मतलब दुनिया में सबसे सामान्य कैंसर का नाम बताएं जिससे पुरुषों की मृत्यु होती है। Option A lung cancer, option B prostate cancer, option C liver cancer, option D colon और रेक्टम कैंसर। तो दुनिया में सबसे सामान्य कैंसर लंग कैंसर है जिससे कि पुरुषों की अधिक मृत्यु होती है, इसलिए क्वेश्चन नंबर एक का आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए होगा। दोस्तों लंग कैंसर का मतलब होता है फेफड़े का कैंसर, यानी कि फेफड़े के कैंसर से पुरुषों की सबसे अधिक मृत्यु होती है। अब अगले क्वेश्चन पर चलते हैं साथियों। साथियों तो अब क्वेश्चन नंबर टू देखिए। Name the cancer that starts in the skin और the tissues that line other organs. मतलब उस कैंसर का नाम बताएं जो त्वचा या ऊतकों में शुरू होता है और अन्य अंगों को भी प्रभावित करता है। तो इसका ऑप्शन है, ऑप्शन ए है ल्यूकेमिया, ऑप्शन बी है पैनक्रिज जिसका मतलब होता है अग्नाशय, पैनक्रिज का मतलब होता है अग्नाशय, ऑप्शन सी है कार्सिनोमा, ऑप्शन डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो उसका नाम है दोस्तों, उस कैंसर का नाम है आपका कार्सिनोमा, जो त्वचा और ऊतकों में शुरू होता है और अन्य अंगों को प्रभावित करता है, इसलिए क्वेश्चन नंबर टू का आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी होगा। क्वेश्चन नंबर टू का आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी होगा। अब अगले क्वेश्चन पर चलते हैं साथियों। साथियों तो अब क्वेश्चन नंबर तीन देखिए। Name the cancer that occur in bone marrow and creates blood cells. मतलब उस कैंसर का नाम बताएं जो अस्थि मज्जा में होता है और रक्त कोशिकाओं का निर्माण करता है। तो ऑप्शन ए है सार्कोमा, ऑप्शन बी है माइलोमा, ऑप्शन सी है लिम्फोमा, ऑप्शन डी है ल्यूकेमिया। तो दोस्तों ल्यूकेमिया है जो अस्थि मज्जा में होता है और रक्त कोशिकाओं का निर्माण करता है, इसलिए क्वेश्चन नंबर तीन का आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी होगा। अब अगले क्वेश्चन पर चलते हैं साथियों। साथियों तो अब क्वेश्चन नंबर चार देखिए।
साथियों तो अब क्वेश्चन नंबर चार देखिए, the abnormal growth of cells in the body is known as, मतलब शरीर में कोशिकाओं की असामान्य वृद्धि को क्या कहा, किस रूप में जाना जाता है? Option A cancer, option B malignancy, option C both A and B, option D आपका ओनली ए। तो शरीर में कोशिकाओं की असामान्य वृद्धि को आपका कैंसर और मैलिग्नेंसी दोनों कहा जाता है, इसलिए क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी होगा। अब अगले क्वेश्चन पर चलते हैं साथियों। साथियों तो अब क्वेश्चन नंबर पाँच देखिए, the most common type of treatment of cancer are, option A chemotherapy, option B surgery, option C radiation therapy मतलब विकिरण चिकित्सा, option D all the above यानी कि उपयुक्त सभी। तो इन तीनों विधि से आपका कैंसर का उपचार किया जाता है, इसलिए क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी होगा, ऑल the above. अब अगले क्वेश्चन पर चलते हैं साथियों। साथियों साथियों तो अब क्वेश्चन नंबर छः देखिए, name the cancer of connective tissues और the cancer that occur in the connective tissues in the body, मतलब संयोजी ऊतकों के कैंसर या शरीर में संयोजी ऊतकों में होने वाली कैंसर का नाम बताइए। ऑप्शन ए है लिम्फोमा, ऑप्शन बी है सार्कोमा, ऑप्शन सी है कॉर्सिनॉइड, ऑप्शन डी है मेडुलोब्लास्टोमा। तो दोस्तों सार्कोमा कैंसर है जो शरीर में संयोजी ऊतकों में हो, सार्कोमा कैंसर है जो संयोजी ऊतकों के कैंसर है और शरीर में संयोजी ऊतकों में होने वाला कैंसर है, इसलिए क्वेश्चन नंबर छः का आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी सार्कोमा हो जाएगा साथियों। अब अगले क्वेश्चन पर चलते हैं साथियों। तो अब क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, name the most common cancer in the world due to which womens died, मतलब दुनिया में सबसे समान कैंसर का नाम बताएँ जिसके कारण सबसे ज़्यादा महिलाओं की मृत्यु होती है। ऑप्शन ए ब्रेस्ट कैंसर यानी कि स्तन cancer, option B ovarian cancer, option C rectal cancer, option D vaginal cancer. तो स्तन कैंसर दुनिया में महिलाओं को मारने वाला सबसे सामान्य कैंसर है, यानी कि क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए होगा। साथियों आपको ये भी बताते चलें, दुनिया में तीन सबसे आम कैंसर है जिसकी वजह से महिलाओं की सबसे अधिक मृत्यु होती है, वो है ब्रेस्ट कैंसर यानी कि स्तन कैंसर, ऑप्शन दूसरा होगा लंग कैंसर यानी फेफड़े का कैंसर, और तीसरा है पेट का कैंसर, यानी तीन प्रकार के कैंसर से दुनिया में महिलाओं की सबसे अधिक मृत्यु होती है। ये आप ध्यान में रख लीजिएगा साथियों। अब अगले क्वेश्चन पर चलते हैं साथियों तो अब क्वेश्चन नंबर एट पर चलते हैं। Stomach cancer is also known as, मतलब पेट के कैंसर को क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए है gastric gastric cancer, option B है ईसोफेगल कैंसर, ऑप्शन सी है डायाफ्राम कैंसर, ऑप्शन बी है डुओडेनम कैंसर। तो साथियों गैस्ट्रिक कैंसर है जिसको पेट पेट का कैंसर भी कहा जाता है, इसलिए क्वेश्चन नंबर एट का आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए होगा। अब अगले क्वेश्चन पर चलते हैं साथियों। आप सभी प्रश्न का स्क्रीनशॉट लेते चलिएगा, जिसे आपको हमेशा ध्यान में रहेगा प्रश्न और आंसर दोनों। तो अगले क्वेश्चन पर चलिए साथियों, क्वेश्चन नंबर नाइन पे।
पंखा चालू कर।
एहे
बंद।
साथियों तो क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए। When a thin membranes membrane that covers chest and abdomen start to multiply in a rapid and uncontrollable way, then what type of cancer is formed in the body? मतलब जब छाती छाती और पेट को ढकने वाली एक पतली झिल्ली तेजी से गुना होना या वृद्धि करना शुरू करती है तो शरीर में किस प्रकार का कैंसर बनता है? Option A mesothelioma, option B mycosis, option C Merkel Merkel cell carcinoma, option D उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, मेसोथेलियोमा है, जो जब छाती और पेट को ढकने वाली एक पतली झिल्ली तेजी से गुना होना या वृद्धि करना शुरू कर देती है तो शरीर में मैसीथेलियोमा नामक कैंसर होता है, इसलिए क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए होगा। अब अगले क्वेश्चन पर चल चलते हैं साथियों, जो आखिरी क्वेश्चन होगा। साथियों तो क्वेश्चन नंबर टेन और आखिरी क्वेश्चन देखिए। Name the cancer which is known as the silent killer, मतलब उस कैंसर का नाम बताएं जिसे द साइलेंट किलर के नाम से जाना जाता है। Option A stomach cancer, option B liver cancer, option C lung cancer, option D brain cancer. तो साथियों लीवर कैंसर है, लीवर कैंसर को साइलेंट किलर के नाम से जाना जाता है, इसलिए क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी होगा। साथियों अगर हमारा एक क्वेश्चन आपके लिए यूजफुल और इम्पोर्टेंट लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो जय हिंद साथियों, अब हम अगले वीडियो में आपसे मिलते हैं।